हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल स्कूलिंग क्लासेज जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं स्कूल से रिलेटेट कोई भी जानकारी होती है कोई भी इंफोर्मेशन आती है सबसे पहले आप लोगों तक पहुचाने की कोशिस करता हूँ आज इस वीडियो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि जो की कारियाल है जिला सिच्छा अधिकारी जिला गरिया बंद 36 गर के माध्यम से एक आधेश जारी किया गया है और ये समस्त स्कूलों के लिए लागू होगा ठीक है जो भी गवर्मेंट स्कूल है समस्त स्कूलों के ये लागू होगा इस वीडियो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि जो भी कक्षा पहली से लेकर आठवी तक के बच्चे पढ़ते हैं उनका जो स्कूल जाने का समय है उसमें परिवर्तन किया गया है ठीक है साला संचालन का समय में परिवर्तन किया गया है ध्यान से लोग का कब से आप लोग का ये परिवर्तन किया गया है ठीक है यहाँ पे देख पारे होंगे लिखा हुआ है च्छतिस गर सासन स्कूल सिच्छा विभाग मंत्राले महा नदी भवन नवा रायपूर अटलनगर का आदेश क्रमांग 322 तीन नया रायपूर अटलनगर तिना गरिया बन के अंतरका संचालित प्रात्मिक साला ये पूरो मादमिक सालाओं के सैच्छिडिक समय ओधी को बढ़ाते हुए गर्मी के कारण साला संचलाने समय में दिनांग 28-3-2022 हाँ दो फ्रेंड्स आप लोग का 28-3-2022 से समय जो साला जाने का समय है इसकूल जाने का समय उसमें परिवर्तन किया जाता है ठीक है अब देखिए किस समय पे आप लोग का स्कूल लगेगा तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक पाली में संचालित समस्त प्रात्मिक पूरो मादमिक सालाओं का सोमवार से सनिमार तक प्राता साथ बचकर 30 मिनट से ल लेकर 11 बच के 30 मिनट तक आप लोग का स्कूल रहेगा ठीक है और 9 और 11 जैसे आप लोग का चल रहा था वैसे ही रहेगा ठीक है जो भी बच्चे अभी तक मेरे इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है सस्क्राइब जल्दी से जल्द कर लीजे क्योंकि इंड लाइन आकलन क आप लोग का उत्तर में लेके जल्द ही आने वाला हूं ठीक है इंड लाइन आकलन आप लोग का वार्शिक पर इच्छा होने वाला है उसका प्रश्न उत्तर जल्द ही लेके आने वाला हूं सस्क्राइब जल्दी कर लीजे आपके सामने रेड कलर का सस्क्राइब बटन झाल